असलाम अलेकूं मेरे देखने आप सुनने वालों को मेरा सलाम उबीद करती हूं आप जहां कहीं भी हैं खैरियत से होंगे आज मैं आपको मटन कढ़ाई बनाने की रेसिपी बताऊंगी जो के बहुत असान है और जद्दी भी बन जाती है कि रेसिपी शुरू काने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और पहले आइकन के बटन को प्रेस कीजिए जिससे मेरी वीडियो आपको सबसे पहले देखें गुम लेगी आपको इंगी जेस बताती हूं यह दो पॉंड मटन का भूश्ट है यह क्या अधा दही यह गारणिशन के लिए हरा धनिया अद्रक और मिर्च है और मसाले तैस क्यस नाहिए चानि जमक है खोटिली मिरच है नमक है और ये चंची लाल मिरच है और यह तीन टंड़र ढूर्ध कर जादा है यह एक कप तेल है हरी में रच है यह दो दो चमचा अद्रक रसन का पेस्ट है और यह भूना हुआ सफेज जीरा और भून के इसको मैंने कूट लिया है अब मैं इसको गोश्ट को पहले गला लेती हूं इसके बाद फिर मसाला डालना है और प्रिये जाल देला है अधर अधर प्रसन का पेस्ट डालेंगे थोड़ा बचा कर रखिए हम इसका मसाला तयार करेंगे तो उसमें डालेंगे थोड़ा यह नमग दाल देंगे इसमें यह गल जाने वे फिर इसको मसाला डालेंगे कडाई गोश्ट भी बहुत तरीकर से बनता है हरका अपना गरीका अलग-अलग है यह मेरा अपना इस टाइल बनानेगा चले यह गोश्ट जब गल जाता है तो उसके बाद फिर हम आपसे मिलते हैं यह गोश्ट गल चुगा है इसमें हम फिर यह मारा लस्टन अजा का पर जो बाके था यह हम राल देते हैं है अगरी मिल्चे मी मैंने डाल देती इसमें गोश्ट गलते वक्त है अगरा अग्या तो दाल मिल्चे का पाटर डालेंगे अगर मसाले के साथ पाके गाएं टेक चम्ची यह जाएं तब हम इसमें टमाटर आप देते हैं हुआ है इसके बुगाल अच्छी कुछ्गुवा रही है तो मैं टमाटर बुछ जाए तो फिर मैं तेल देल दूंगी और बागे मसाला दाब इसका टमाटर गूल चुका है अब मैं यह इसमें ड़ी डालोंगी प्यादी प्यादी ड़ी है और इसको भूम के फिर तेल डालोंगी फिर बाखे मसाला डालोंगी रही मेक्स हो चुकी है यह बक्या मसाला का है यह मैं डालती हूं जलाकिस के खुच्बू तो बहुत अच्छी आ रही है अब भूंते बाख भी मैंने इसमें मोटी गाली मिरस डाल दिया था अब मैंस में यह अब देखे वर्ट जीर अवसावेद धन्यां अब अब दरक और दन्यां यह मेरा चेर इसको मैं पांच बिनट के लिए ढकते हूं फिर आप से मिलती हूं करो अब कंव करायी गόσ्ष तयार हो चुका है skincare यह OS यह नवायक्न नां के साथ आढ़ चूकर यह यह गार्ली का सकते हैं इस वह साधी नान के साथ भी खा सकते हैं जिससे आपका दिल चाही हम इससे खा सकते में साथ statistics में जितना टाइम लगता है लगेगा और बागी सारे मसाले अगारा तयार है तो जल्दी हो जाता है इसको कि बताती हुआ बहुत यमी है बहुत अच्छा बनाएं आप लोग इस रेसिपी को ट्राइब करें और फीद्बैक देए कैसा बनाएं चलिए मैं आप फिर दूसरी नई रेसिपी के साथ इंशाल्ला ताला फिर हादिर होंगी जब तक के लिए अलाव पेस